अक्षे कुमार की वज़े से इस एक ट्रेस ने महज 22 साल की उम्र में खो दी थी वर्जिनिटी अक्षे कुमार फिल्मों के आलावा अपनी लव लाइफ को लेकर भी खूब सुर्खियों में रहे हैं शिल्पा शेटी शिल्पा शेटी एमर्म अक्षे कुमार की अफेयर की खबरे उस दोरान खूब सुर्खियां बटोरी खबरों की माने तो शिल्पा शेटी अक्षे कुमार के प्यार में पूरी तरह से पागल थी वह अक्षे के बिना एक पल भी नहीं रह सकती थी शिल्पा शेटी ने लंदन में आयोजित एक शो के दोरान इस बात का खुलासा किया था शिल्पा ने बताया कि महज 22 साल की उमर में वेह अपनी वरजीने टीखो दी थी जिसकी वज़े अक्षे कुमार थे उस दोरान ये खबरें जम कर वाहल हुई थी इस शो में किया खुलासा शिल्पा शेटी ने वरजीने टीखोने का खुलासा लंदन में आयोजित बिग गलर्स शो में किया था शिल्पा ने बताया कि एक समय ऐसा था कि उन्हें अक्षे कुमार के आलावा कुछ नहीं दिखता था वह अक्षे कुमार की दिवानी थी वह अक्षे से एक पल के लिए दूरी बरदाश्ट नहीं कर पाती थी ग्यात हो कि अक्षे कुमार इवर्म शिल्पा शेटी के बीच नजदी किया फिल्म तो खिलाडी में अनारी से बढ़ी थी दोनों के बीच अफेर काफी समय तक चला शादी तक पहुची चुकी बाद शिल्पा शेटी अक्षे कुमार को किसी भी तरह से खोना नहीं चाहती थी उन्हें हर समय डर लगता था कि अक्षे कुमार उनसे कहीं दूर ना हो जाएं शिल्पा अक्षे को लेकर पूरी तरह से सेक्योर नहीं थी इन दोनों की शादी को लेकर भी कबरे तेजी से वायल हुई थी शिल्पा ने शो के दोरान एक अंटे स्टेंट वो बताया कि उन्हें पहली बार किस जिस शक्स ने किया था वे हक्षे कुमार थे उन्होंने वर्जिनेटी फिल्म की शूटिंग के दोरान खोई थी अक्षे ने शिल्पा को लेकर एक दोस्त से भी कहा था कि शिल्पा जितनी सीधी साधी दिखती है वे उतनी है नहीं इस वज़े से हुआ ब्रेक पे एक समय ऐसा भी आया जब दोनों के बीच ब्रेक अप हो गया इस ब्रेक अप के पीछे की वज़े ट्वीम कलखना को माना जाता है कहा जाता है कि फिल्म की शूटिंग के दोरान ही अक्षे कुमार ट्वीम कलखना के करीब आ गए और अक्षे एवाम शिल्पा में दूरियां बढ़ गई शिल्पा ने शो के दोरान बताया था कि यह सब उनके लिए मुश्किल था लेकिन उन्होंने अपने आपको समझाया इम्मत दी बाद में धीरे धीरे सब ठीक हो गया